Modern 5 bedroom villa house design 300 गज के अंदर। फ्रेंड्स आप देखिए इस घर की ग्लिम्स, फिर हम चलेंगे इसको पूरा का पूरा देखने। फ्रेंड्स आपने देख लिया इस घर के ब्यूटीफुल ग्लिम्स। अब ये जो घर है बहुत ही शानदार लोकेशन, बहुत ही शानदार व्यूज़ है। इसकी जो डिमेंशन की बात करूँ 34 बाय 78 का बहुत ही शानदार प्लॉट है, 312 गज का। 300 गज होम डिज़ाइन कैसे आप अपने घरों के अंदर कर सकते हैं। 5 BHK का duplex house design आप इस वीडियो के अंदर पूरा का पूरा देख पाएंगे। हमने इसके अंदर प्रॉपर लग्जरी स्टाइल का काम किया है। 34 फुट के फ्रंट में हमने तकरीबन 14 फुट का ये वाला हमारा गेट है और यहाँ पर भी अच्छा पिलर्स का काम किया गया है, प्रॉपर अच्छी जो स्टोन क्लैडिंग का वर्क है, प्रॉपर वुडन स्टाइलिंग का वर्क है और पर अच्छी सुंदर हमारे लैंप्स का काम है, तो बहुत ही शानदार। और इसके अंदर जो हमारा मेन गेट है बहुत ही अमेजिंग वर्क्स के साथ में। ये तकरीबन हमारा 3 फुट का ये है और तकरीबन 10 फुट का ये वाला गेट है और ये स्लाइडिंग डोर के साथ आपका डोर है। और यहाँ पर भी हमारा 2 फुट का प्रॉपर अच्छा काम किया गया है हमारे मेन गेट के पिलर का। तो 8 फुट की ऊंचाई पे हमारा मेन पिलर है। और इसकी फ्रंट एलिवेशन बहुत ही अमेजिंग स्टाइल की फ्रंट एलिवेशन है। इसमें हमारा ग्लास का वर्क है, वुडन क्लैडिंग के स्टोन क्लैडिंग का वर्क है, अच्छा स्टोन का वर्क है, तो बहुत ही शानदार WPC का काम है। तो बहुत ही अमेजिंग इसकी फ्रंट एलिवेशन है। आप देखिए इसकी फ्रंट एलिवेशन को। फ्रेंड्स आपने देख लिया इसकी फ्रंट एलिवेशन। अभी जो इसका मेन गेट है, जैसे मैंने बताया था कि ये रिमोट ऑपरेटेड गेट है, मेरे पास रिमोट है इसका, मैं इसको ऑन करूंगा, इसी से ये रिमोट से ये ऑन ऑफ हो जाता है। तो बहुत ही शानदार व्यूज़ हैं इसके। देखिए फ्रेंड्स ये रिमोट ऑपरेटेड गेट है, मैंने इसको खोला, ये अपने आप ही ऑटोमेटिकली ही अपना खुलेगा। फिर जैसे ही हम इस घर के अंदर एंटर करते हैं हमें मिलता है ब्यूटीफुल पॉश। यहाँ पर हमने प्रॉपर ब्लैक ग्रेनाइट का सुंदर वर्क किया गया है, बहुत ही शानदार गेट और बहुत ही शानदार ये हमारा ब्लैक ग्रेनाइट है। कितना सुंदर गेट था, आपने देखा था कि अपना भी हमने इसको रिमोट ऑपरेटेड गेट था। और पीछे हमारे एंट्रेंस पे ही फाउंटेन एरिया, बहुत ही शानदार फाउंटेन है। आप देखिए कितना अमेजिंग लाइट के साथ ये फाउंटेन है। आपको रात को जैसे ही कोई एंटर करेगा, ये आपका ड्राइंग रूम एरिया है, कोई जैसे ही एंटर करेगा तो आपका फाउंटेन चल रहा है। तो बहुत ही अमेजिंग घर है। आप भी इसी तरीके से अपने घरों को पूरा का पूरा डिजाइन कर सकते हैं। यहाँ पे प्रॉपर टफ एंड ग्लास का काम है। यहाँ पे देखिए कितना सुंदर टफ एंड ग्लास का काम है। अच्छा तकरीबन 12 फुट की स्लैब पे हमने यहाँ पे बना रखा है हमारा मेन गेट का डिजाइन। तो बहुत ही अमेजिंग स्ट्रक्चर्स, यहाँ पर भी अच्छा हमने फॉल सीलिंग का अमेजिंग डिजाइन है। तो बहुत ही शानदार वर्क्स हैं फ्रेंड्स। आप देखिए इसके पॉर्श एरिया को।
आपने देख लिया इसके पॉश एरिया के व्यूज़ को, जिसकी डिमेंशन थी 10 बाय 34 की, तो बहुत ही शानदार। और यहाँ पर भी अच्छा एरिया है, तो घर के अंदर ही आपके दो गाड़ियाँ घर के अंदर ही पार्क हो जाएंगी। और यहाँ पर हमने एलिवेशन के साथ 2 स्टेप्स के साथ हमारा मेन डोर है, तो बहुत कुछ बता रहा हमारा मेन डोर। ये तकरीबन 5 फुट की चौड़ाई में और 10 फुट लंबा हमारा मेन डोर है। देखिए कितने शानदार, और 1 फुट का ऊपर हमने स्लैब डाली है, तो बहुत ही अमेजिंग स्ट्रक्चर आपको इसी तरीके से मिलेगा। और यहाँ पर टफ एंड ग्लास का काम है, तो बहुत ही अमेजिंग व्यूज़ में मैश डोर और ग्लास का सुंदर काम। अब चलेंगे फ्रेंड्स इसके अंदर। इसके साथ ही हमारा जो मेन डोर है तकरीबन हमारा 4.5 फुट की चौड़ाई में और 10 फुट लंबा हमारा मेन डोर है, और प्रॉपर कीलेस एंट्री के साथ जो आजकल के मॉडर्न स्टाइल के लुक्स चल रहे हैं उसी तरीके से मिल सकता है। फ्रेंड्स मैं हूं Anshul और आप देख रहे हैं technocrat Anshul. So friend let's go inside and watch what it has to deliver. Friend जैसे ही हम इस घर के अंदर एंटर करते हैं हमें मिलता है वाव फैक्टर, बहुत ही शानदार और एक ड्रीम होम 5 BHK का विला आप कैसे आप अपने घरों को बना सकते हैं आप वीडियो के अंदर देख पाएंगे। अब ये जो एरिया है हमारा फॉयर एरिया है, तकरीबन 6 फुट की चौड़ाई में और 10 फुट लंबा बहुत ही शानदार फॉयर एरिया है। यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड पे हमारा ड्राइंग रूम है जो कि एक हमने पार्टीशन के साथ बना रखा है, बहुत ही अमेजिंग पार्टीशन। और इसकी जो फ्रंट में फॉयर एरिया हमारा 20 फुट की ऊंचाई पे हमने स्लैब डाली हुई है और एंट्रेंस पे ही आपका आ जाता है एक बहुत ही शानदार शैंडलियर। देखिए कितना अमेजिंग शैंडलियर आपको अपनी टीवी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, तो बहुत ही अमेजिंग स्ट्रक्चर है, बहुत ही अमेजिंग डिजाइन है। आप देखिए कितना अमेजिंग स्ट्रक्चर को। अटैच हमारा प्रॉपर ड्राइंग रूम एरिया, कितना शानदार ड्राइंग रूम एरिया है। जैसे मैंने आपको बताया था ये टफ एंड ग्लास के साथ आपका प्रॉपर फ्रंट कोर्ट यार्ड था जो मैंने आपको दिखाया था। और ये इसकी डिमेंशंस की बात करूं, ये तकरीबन 12 बाय 15 का बहुत ही शानदार हमारा ड्राइंग रूम एरिया है। यहाँ पे हमारा अच्छा वॉलपेपर का डिज़ाइन है, बहुत ही सुंदर शैंडलियर लगा हुआ है। आपको जिस तरीके से ये चीज़ें दिख रही हैं उसी तरीके से आपको मिल जाएगा। यहाँ पर भी प्रॉपर हमारा डिज़ाइनिंग का काम है, ये प्रॉपर प्रोफाइल लाइटिंग का सुंदर वर्क है हमारे ड्राइंग रूम में। हैवी हमारी फॉल सीलिंग का डिज़ाइन है। तो आप भी जब भी अपनी ड्राइंग रूम डिज़ाइनिंग की बात करें, जितना भी हैवीनेस का वर्क करना है आप ड्राइंग रूम के अंदर कर सकते हैं। तो हमने इसके अंदर ड्राइंग रूम के अंदर हैवीनेस का वर्क किया है। और यहाँ पर भी हमने पार्टीशन के साथ, जैसे कि क्या है कि हमारा घर को ओपननेस भी देना है और क्लोजनेस भी देना है, तो हमने क्या है पार्टीशन हमने MDF के अंदर सी थ्रू की पार्टीशंस कर दिए हैं प्रॉपर MDF के ग्लास के साथ, कि आपको चीज़ें दिख भी रही है नहीं भी दिख रही है। और अच्छा हमारा यहाँ पे बॉक्सेस का डिज़ाइन है, बहुत ही शानदार व्यूज हैं। आप देखिए हमारे ड्राइंग रूम को।
रूम से निकलते ही आ जाता है एक बहुत ही शानदार हमारा लॉन्ज एरिया। कितना अमेजिंग लॉन्ज एरिया है, तकरीबन 34 फुट की चौड़ाई में आपको ये प्रॉपर लॉन्ज एरिया है। तो मैं आपको नक्शे की बात बताऊं कि किस तरीके से I am of middle of the house. तो राइट साइड पे आपका फर्स्ट बेडरूम है, सेकंड बेडरूम, यहाँ पर आपकी स्टेयर्स जा रही हैं जो कि ओपन स्टेयर्स हैं, बहुत ही शानदार। और इसके साथ ही आया है हमारा यहाँ पर एक मॉड्यूलर किचन है, तो बहुत ही अमेजिंग मॉड्यूलर किचन है। इसके साथ भी हमारा यहाँ पर लॉन्ज एरिया के हमारा LED TV unit है और यहाँ पे छोटा सा एक हमारा वॉशरूम है, पाउडर रूम जिसको आप बोल सकते हैं। तो ये बिल्कुल सेंटर ऑफ the house है। तो मैं ये यहाँ पर पूरा का पूरा आपको नक्शा समझ आ जाता है। तो आप देखिए इसके लॉन्ज एरिया के व्यूज़ को देख लिया कितने ब्यूटीफुल व्यूज़ हैं इस घर के। आप इस घर को पूरा का पूरा मिस नहीं कर सकते। इसके साथ भी आता है एक छोटा सा पाउडर रूम, पाउडर रूम जहाँ पर हम अपना मतलब गेस्ट आए तो आप अपने बाथरूम में नहीं घुसाना चाहते या बेडरूम में नहीं, तो एक छोटा सा पाउडर रूम है। ये तकरीबन 4x4 का बहुत ही शानदार पाउडर रूम है। यहाँ पर हमने अच्छा वैनिटी का काम किया गया, प्रॉपर मॉड्यूलर फिटिंग्स हैं और ओवरहेड तक हमारी टाइलिंग है। आप देखिए इसको फ्रेंड, इसके साथ देखिए कितनी सुंदर हमारी कटलरी एरिया है। यहाँ पर आपका LED TV unit आ जाएगा और यहाँ पे आपके कटलरी यूनिट आ जाएंगे। अंदर से भी हमने प्रॉपर लैमिनेटेड और फ्रॉस्टेड ग्लास के साथ कर रखा है और छोटी छोटी लाइटिंग का वर्क है, तो बहुत ही शानदार। और बहुत ही शानदार आपने इसकी फॉल सीलिंग का डिज़ाइन भी देखा होगा, तो बहुत ही अमेजिंग डिज़ाइन है। इस घर की वीडियो बहुत लंबी हो सकती है तो मैं थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड दिखाता हूँ कि क्या क्या चीज़ें हैं और जो मेन मेन सीन है। अब इसके बाद ये हमारी आती है मॉड्यूलर किचन। देखिए मॉड्यूलर किचन को एंट्रेंस भी बहुत ही शानदार हमने व्यूज़ दे रखे हैं। यहाँ पर हमने 2 लाइटिंग का वर्क किया है तो बहुत ही अमेजिंग लग रही है और ओपन टू ओपन एरिया है, मतलब यहाँ पर हमने बॉक्सेस बना दिए तो ओपन टू एरिया है। उसके साथ ही आई थी हमारी प्रॉपर मॉड्यूलर किचन। देखिए कितनी शानदार हमारी मॉड्यूलर किचन है, बिल्कुल मिडल ऑफ हाउस के अंदर, मिडल ऑफ मॉड्यूलर किचन जो जिसकी डायमेंशन तकरीबन 15 बाय 15 का बहुत ही शानदार हमारी किचन है। यहाँ पर हमने प्रॉपर एक सेंटर में चिमनी लगा दी गई है और गैस हॉब यहीं पर है बिल्कुल सेंटर में। यहाँ पर क्वार्ट्ज मार्बल का प्रॉपर वर्क किया गया है, light brown tile profile lighting का बहुत ही शानदार वर्क है। जब भी आप डिजाइनिंग की बात करके मॉड्यूलर किचन में क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, हमने प्रॉपर वेंटिलेशन का ध्यान है। एंड देखिए चिमनी हमने पहले से ही लगाई हुई है ब्रांडेड फिटिंग्स के अंदर, हाई सक्शन वाली चिमनी आपकी लगी हुई है।
उसके बाद हमने प्रॉपर ध्यान रखा है वेंटिलेशन का, आपका एग्जॉस्ट वगैरह आराम से लग सकते हैं। फ्रंट एलिवेशन के सामने चिमनी को एरिया खुल रहा है, हमने गीजर का पॉइंट रखा है। यहाँ पे सारे के सारे चीज़ें आपकी सॉफ्ट टच में आपको इसी तरीके से मिलेंगी, सारी ब्रांडेड फिटिंग्स के साथ। पैसा खर्चा हुआ है घर के अंदर वो दिखा भी, क्वार्ट्ज मार्बल का वर्क है। और कितना शानदार एक छोटा सा एरिया है जहां पर आपका मिडल ऑफ ब्रेकफास्ट टेबल जिसको तरीके से रहता है। यहाँ पर आपका टैप वगैरह लगी हुई है तो पानी चल रहा है, सब कुछ मतलब मॉड्यूलर किचन बेस्ट। और जो कि जैसे कि फ्रूट बास्केट चल रही है, जैसे आप प्याज वगैरह रखना चाहते हैं घरों के अंदर तो फ्रूट बास्केट्स भी हमने इसी तरीके से इसके अंदर डिजाइन कर रखी है। यहाँ पर भी मॉड्यूलर किचन के अंदर हमने अच्छा काम किया है क्वार्ट्ज मार्बल के अंदर, जो यहाँ पर अच्छी सिंक, जो एंटी नॉइज वाली सिंक चल रही है उस तरीके से। तो बहुत ही शानदार मॉड्यूलर किचन है और ब्रांडेड फिटिंग्स के साथ आपको इसी तरीके से मिलेंगी विद पेंट्री यूनिट, जो आजकल की मॉडुलर पेंट्री यूनिट्स हैं और यहाँ पर OTGs वगैरह हैं, तो आपको इसी तरीके से प्रॉपर एरिया के साथ आपको मिल सकती हैं। आप देखिए इसके व्यूज़ को। फ्रेंड्स, आपको इसकी मॉड्यूलर किचन कैसी लगी जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताएगा, क्योंकि मॉड्यूलर किचन मेरी technocrat anshul मॉड्यूलर किचन एक कीवर्ड गूगल के अंदर बहुत ज़्यादा फेमस है, तो लोग मेरी मॉड्यूलर किचन को बहुत ज़्यादा देखते हैं। अब इसके चलते हैं इसके फर्स्ट बेडरूम के अंदर। ये फर्स्ट बेडरूम है जो कि बहुत ही शानदार बेडरूम है। देखिए कितना फुटबॉल की ग्राउंड की तरह यह बेडरूम है। ये तकरीबन हमारा 15 फुट की चौड़ाई में और 15 फुट लंबा हमारा बेडरूम है। यहाँ पे किंग साइज आपका बेड आ जाएगा। यहाँ पे अच्छी हमने लाइटिंग का वर्क किया है। यहाँ पे आपके बेड स्विचेस इसी तरीके से मिलेंगे और बहुत ही शानदार यहाँ पे इसकी false ceiling, normal false ceiling का डिज़ाइन है, कितना अमेजिंग। और साथ में ही आ जाती है हमारी प्रॉपर LED TV unit बनाया है, जो कि पूरी प्रॉपर हमारा LED TV unit 8x8 का बहुत ही शानदार LED TV unit है। तो जब भी आप हमेशा बेडरूम डिजाइनिंग की बात करें तो बेडरूम डिजाइनिंग आप किस तरीके से कर सकते हैं, हमेशा वेंटिलेशन का ध्यान रखिए। हमने proper ventilated area with toughened glass लगाया है। हमेशा लाइट कलर का इस्तेमाल करिए। सिर्फ हमने एक डार्क वॉल लगाई है और सारी लाइट कलर का काम किया गया है। यहाँ पे हमने अच्छा हमेशा false ceiling, normal false ceiling का, कोई हैवी भड़कीला काम ना कीजिए और लाइट वाइट कलर का काम कीजिए हमारे बेडरूम्स के अंदर। तो हमने प्रॉपर लाइट वाइटिंग का टाइम है और नीचे भी अच्छा लाइट टाइलिंग का वर्क है, तो बहुत ही शानदार हमारा बेडरूम है। आप देखिए।
साथ आया था हमारा अटैच ड्रेसिंग एरिया, बहुत ही शानदार ड्रेसिंग एरिया। देखिए यहाँ पे हमने आजकल के जो मॉडर्न लुक में हमारे वार्डरोब चल रहे हैं स्लाइडिंग डोर्स के साथ, हमने इसी तरीके से बनाए हैं। और ये देखिए पुल हैंडल के साथ, जैसे आजकल की पुल हैंडल के साथ ये चीज़ें चल रही हैं, इसी तरीके से हम आप भी बना सकते हैं। तो बहुत ही शानदार। और इसके साथ भी अटैच हमारा ड्रॉर्स हैं, तो सॉफ्ट टच के अंदर हमने सारे के सारे ड्रॉर्स का काम किया गया है। प्रॉपर वार्डरोब के अंदर पॉलिश का काम है, कोई ऐसा नहीं कि माइका लगाया, पॉलिश के साथ। और अच्छा हमारा ड्रेसिंग पीछे टेबल है, तो बहुत ही शानदार हमारा ये ड्रेसिंग एरिया। और जब भी आप वास्तु में बात करें तो हमारे बेडरूम के अंदर मिरर नहीं होना चाहिए, तो मिरर हमने अलग से ड्रेसिंग एरिया में बनाया है। तो बहुत ही शानदार व्यूज़ हैं, आप देखिए। अटैच वॉशरूम बहुत ही शानदार है। ये तकरीबन 8 बाय 10 का बहुत ही शानदार कमरा है। लोगों के कमरे होते हैं, इतना बड़ा वॉशरूम है हमारा यहाँ पर। हमने जब भी वॉशरूम की बात करें तो वॉशरूम कैसे डिज़ाइन होना चाहिए, वॉशरूम हमेशा नीचे एंटी स्किड टाइलिंग का वर्क की है, हमने एंटी स्किड टाइलिंग का वर्क किया है। आजकल के मॉडर्न लुक में क्या चल रहा है कि आप टफ एंड ग्लास के साथ ड्राई और वेट एरिया का इस्तेमाल कीजिए। हमने ये प्रॉपर वेट एरिया बनाया है, ये जो आपका कैमरा स्क्रीन के इधर है तो राइट में ड्राई एरिया है। और यहाँ पर हमने प्रॉपर एमेनिटीज़ का काम किया है। देखिए आपके हैंगिंग है, जो भी इस तरीके के आपके टॉवल के हैंगिंग्स हैं इस तरीके से हैं। यहाँ पर भी कॉर्नर का डिज़ाइन है, इस तरीके से हमारे प्रॉपर ग्लास है जहाँ पर आप अपने ब्रशेस वगैरह रख सकते हैं। और हमने वेंटिलेशन का प्रॉपर ध्यान रखा है, प्रॉपर वेंटिलेटेड एरिया है। और जैसे कि टफ एंड ग्लास के अंदर आजकल सेंसर्स का काम चल रहा है, तो वो हमने सेंसर्स भी लगाए हैं कि कोई तोड़ेगा तो आपको सेंसर वर्क प्रॉपर डिफाइंड है। और अच्छा हमारा नॉर्मल फॉल सीलिंग का डिज़ाइन है। और जितनी भी हमने वैनिटीज़ बनाई है सारे के सारे पीयू पॉलिश के साथ, वो ब्रांडेड फिटिंग्स के साथ इसी तरीके से मिलेंगी। तो बहुत ही शानदार हमारा काम है, आप देखिए इसको। जैसे मैंने डोर्स का डिज़ाइन बनाया, बहुत ही शानदार डोर्स का डिज़ाइन है। बीच में हमने चारकोल की शीट लगाई हुई है और अच्छा 8 फुट की ऊंचाई पे दरवाजे हैं, तो पैसा खर्चा हुआ है, आपको वीडियो के अंदर प्रॉपर नज़र भी आ रहा है। चलते हैं इसकी बैक कोर्टयार्ड की तरफ। बैक कोर्टयार्ड की तरफ ये तकरीबन हमारा 10 फुट की चौड़ाई में और 30 फुट लंबा हमारा बैक कोर्टयार्ड है। तो बहुत ही शानदार। जहाँ पे आप ओपन स्पेस की बात करें तो ये हमारा सेकंड बेडरूम है, यहाँ पर इसका वॉशरूम है। तो और इसके साथ भी हमने क्या है कि किचन सी बनाई हुई है कि जैसे कोई पार्टीज़ वगैरह होती हैं तो आपने वेट एरिया अलग से रखना है, तो वेट एरिया के लिए प्रॉपर अलग से किचन। बैक कोर्टयार्ड में क्या है कि जहाँ पर आप अपना वॉशिंग एरिया वगैरह बना सकते हैं। तो सारा कुछ इसी तरीके से मेंटेन है। हमने वॉशिंग एरिया, उसके लिए स्विचेस वगैरह का सारा काम किया है, मोटर वगैरह आपकी यहाँ पर ही लगी हुई है। तो बहुत ही शानदार व्यूज़ है और सारे कैमराज आपके यहाँ पे फिटेड हैं। देखिए सारे के सारे कैमराज के साथ और यूनिट के साथ जो माइक वगैरह यूनिट होते हैं उस तरीके से आपका प्रॉपर घर डिफाइंड है। आप देखिए इसके सेकंड बेडरूम के अंदर ये भी एक बहुत ही शानदार बेडरूम है, तकरीबन 15 बाय 15 का बहुत ही शानदार बेडरूम है। यहाँ पेपर का काम किया गया है जो कि बहुत ही गोल्डन टिंज के अंदर है और यहाँ पर सुंदर काम किया गया है हमारा वार्डरोब एरिया। तो प्रॉपर वार्डरोब एरिया है, अंदर से भी लैमिनेटेड है, बाहर से भी लैमिनेटेड। जब भी आप वार्डरोब्स की बात करें, जो आजकल मॉडर्न लुक में वार्डरोब चल रहे हैं, पूरे स्लाइडिंग डोर्स के वार्डरोब्स चल रहे हैं। और क्या है कि ओवरहेड तक हमने डेड स्पेस का काम किया है। नीचे भी हमारे शू रैक्स वगैरह के लिए आप स्पेसेस हैं, प्रॉपर सॉफ्ट टच के अंदर हैं। और क्या है कि यहाँ पर हमने हैंगिंग, जो सारे के सारे हैंगिंग हमारे पॉइंट्स रहते हैं साड़ीज़ वगैरह के, आप इस तरीके से कर सकते हैं। तो बहुत ही शानदार है। और उसके साथ ही आया था हमारा LED TV unit. जब भी मैं डिज़ाइनिंग की बात करूं, हमने इसको रॉयल लुक में बनाया है पूरा का पूरा। जो ये बेडरूम है ब्लैक कलर और लाइट ब्राउन का अच्छा टिंज है और यहाँ पर भी ब्लैक और लाइट ब्राउन का अच्छा टिंज, चारकोल की शीट का वर्क और बहुत ही शानदार हमारी फॉल सीलिंग का डिज़ाइन। एल शेप में जो विंडोज़ चल रही हैं उस तरीके की एल शेप की विंडोज़ हैं, प्रॉपर वेंटिलेटेड एरिया है। साथ में आया था हमारा अटैच्ड ड्रेसिंग एरिया, तो बहुत ही शानदार ड्रेसिंग एरिया है, हमने मिरर का काम किया गया है, प्रॉपर टफ एंड ग्लास के काम। उसके साथ ही आया था अटैच हमारा वॉशरूम, तो बहुत ही शानदार वॉशरूम है। यहाँ पर सारे एमेनिटीज़ आपकी इसी तरीके से मिली हुई हैं, जैसे कि हमने कॉर्नर का डिज़ाइन किया है, हमारे प्रॉपर जो हमारे हैंगिंग रहते हैं, टॉवल हैंगिंग्स वगैरह रहते हैं, उस तरीके का काम है। और यहाँ पर ड्राई और वेट एरिया का वेंटिलेटेड एरिया, प्रॉपर वॉशरूम आप देखिए। इसके ग्राउंड एरिया के व्यूज़ को अब चलेंगे इसके फर्स्ट फ्लोर। फर्स्ट फ्लोर के अंदर जो हमारी स्टेयर्स हैं तकरीबन 3 फुट की चौड़ाई में हमारी स्टेयर्स हैं, प्रॉपर इसी तरीके से मिलेंगी। और यहाँ पर टफ एंड ग्लास का काम है, प्रॉपर स्टील रेलिंग का वर्क है और बहुत ही शानदार शैंडलियर का वर्क है। तो बहुत ही शानदार व्यूज़ हैं, आप इस वीडियो को पूरा का पूरा मिस नहीं करेंगे। फ्रेंड्स आपने देख लिया है इसके ग्राउंड एरिया के व्यूज़ को और कितना सुंदर शैंडलियर है, कितना अमेजिंग, देखिए कितना शानदार व्यूज़ आपको नजर आ रहे हैं अपने कैमरा स्क्रीन के ऊपर। और ओपन टू स्काई एरिया, और ये हमारा प्रॉपर लॉन्ज एरिया है। यहाँ पर आपका ये तकरीबन हमारा 20 बाय 20 का बहुत ही शानदार लॉन्ज एरिया है। अच्छा हमारा प्रोफाइल लाइटिंग है, बहुत ही सुंदर हमारी फॉल सीलिंग का डिज़ाइन है और यहाँ पर कितना सुंदर हमारा शैंडलियर का काम है। तो बहुत ही अमेजिंग है। आप देखिए इसके मिडल ऑफ लॉन्ज एरिया को।
ये आया था हमारा छोटा सा एक पूजा रूम है जो कि तकरीबन 4 बाय 8 का बहुत ही शानदार पूजा रूम है। हमने इसमें डीको पेंट और अच्छा एक्रेलिक शीट का वर्क है, आप देखिए। फ्रेंड इसके साथ भी हमने एक छोटी सी पेंट्री यूनिट बना रखी है कि फर्स्ट फ्लोर पे आप फर्स्ट फ्लोर पर सो रहे हैं तो आपको नीचे ना जाना पड़े, तो यहाँ पर हमने अच्छा पेंट्री यूनिट का काम किया गया है, प्रॉपर गैस पाइपलाइन का ध्यान रखा है और एंटी नॉइज़ वाली सिंक। तो बहुत ही शानदार हमारा ये पेंट्री यूनिट है, तकरीबन 6 बाय 12 का बहुत ही शानदार पेंट्री यूनिट आप देखिए। फर्स्ट बेडरूम जो कि फ्रंट एलिवेशन के सामने खुला है, कितना शानदार बेडरूम है हमारा फ्रंट एलिवेशन के सामने। यहाँ पर हमने प्रॉपर वॉलपेपर का अच्छा काम किया गया है, जो टफ एंड ग्लास के साथ को आपको इसी तरीके से मिलेगा। देखिए कितना सी थ्रू आप यहाँ पे आराम से बैठी है और ये गार्डन पार्क फेसिंग हाउस है। देखिए कितना शानदार आपका पार्क फेसिंग हाउस है, तो आपको यहाँ से ही पार्क नज़र आएगा और यहाँ पर आप आराम से बैठ के, और कितना शानदार LED TV unit design है, प्रॉपर ब्लैक का अच्छा माइका का काम है, यहाँ पर अच्छा डीको पेंट का काम है। और यहाँ पर कितना सुंदर आपका शैंडलियर का वर्क था जो मैं आपको दिखा रहा था कि यहाँ पर सुंदर शैंडलियर का वर्क, बहुत ही अमेजिंग डिज़ाइन है फ्रेंड इस घर का। तो मतलब समझ नहीं आ रहा कि कहाँ से स्टार्ट करें और कहाँ से ख़त्म। और इसके साथ भी आता है अटैच्ड हमारा बालकनी एरिया, तो बहुत ही अमेजिंग बालकनी एरिया है, शानदार बालकनी एरिया। यहाँ पे हमने प्रॉपर टफ एंड ग्लास के साथ ऊपर रूफ राइट तक कराया, तो बहुत ही अमेजिंग। और यहाँ पर भी स्टील रेलिंग का वर्क टफ एंड ग्लास के साथ अमेजिंग। और यहाँ पे नीचे हमने टाइलिंग का वर्क किया गया है, तो बहुत ही शानदार हमारा बालकनी एरिया। हमारा अटैच वॉशरूम और ये हमारा ड्रेसिंग एरिया, कितना शानदार हमने ड्रेसिंग एरिया बना रखा है। लेफ्ट हैंड साइड पे आपके मिरर है, राइट साइड पे आपके वार्डरोब्स हैं और स्लाइडिंग डोर्स के साथ मिलेंगे। और साथ में ये अटैच्ड हमारा ड्रेसिंग मतलब प्रॉपर वॉशरूम है, जहां पर हमने वेंटिलेशन का प्रॉपर ध्यान रखा है, ड्राई और वेट एरिया का प्रॉपर ध्यान, अच्छा वैनिटी का वर्क, ब्लैक टाइलिंग का बहुत ही सुंदर वर्क, ओवरहेड तक टाइलिंग आप देखिए।
में भी बैक फोर्थ बेडरूम है, तो बहुत ही शानदार फोर्थ बेडरूम है। कितना शानदार ये भी बेडरूम है। यहाँ पे भी टफ एंड ग्लास का है, छोटा सा हमारा कोर्टयार्ड बैक में भी दिया गया है और अच्छा हमारा यहाँ पे वॉलपेपर का काम है। सारे के सारे वार्डरोब्स आपको इसी तरीके से मिलेंगे स्लाइडिंग डोर्स के साथ में और प्रॉपर हमारा फॉल सीलिंग का डिज़ाइन नॉर्मल लुक में। इसके साथ भी आया है अटैच हमारा ड्रेसिंग एरिया और एक छोटा सा वॉशरूम है। ड्रेसिंग एरिया के साथ हमारा अटैच वॉशरूम है। यहाँ पर भी अच्छी नीचे सुंदर टाइलिंग का वर्क है, वेंटिलेशन का प्रॉपर ध्यान, प्रॉपर शॉवर है, कितना सुंदर आपका शॉवर है। ब्रांडेड एमिनिटीज़ के साथ को आपको इसी तरीके से मिल सकता है। आप देखिए एरिया के साथ आ जाता है हमारा एक बैक कोर्टयार्ड पीछे, कितना सुंदर बैक कोर्टयार्ड है और टॉप पे हमने एक सर्वेंट क्वार्टर मतलब फिफ्थ बेडरूम है जहाँ पे आप सर्वेंट भी रख सकते हैं या आप अपने पार्टी के एंजॉय के लिए चीज़ें रख सकते हैं। तो बहुत ही शानदार यहाँ पे भी अच्छा स्टील रेलिंग का वर्क है, प्रॉपर ग्रेनाइट का सुंदर वर्क है। फ्रेंड्स मुझे तो 5 BHK का मॉडर्न विला house design बहुत ही शानदार लगा। जो फ्रेंड्स आपने इस घर को खरीदना या विजिट करना है तो अभी नीचे दिए मोबाइल नंबर पे मुझे कॉल कीजिए, मैं खरीदने और विजिट की हेल्प कर सकता हूँ। चैनल पर पहली बार आए तो नीचे दिए सब्सक्राइब बटन को दबा दें और बेल आइकन को दबा दें। फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।